प्रणाव विद्यार्थी मित्रों माधविद्या संकूल ओनलाइन टीचिंग माँ आपनू हार्दिक स्वागत छे आजनों आपनों विशे छे गुजराती ध्वराण 10 पाट सोड गती भंग गती भंग एटले चालवानी गती माँ भंग थावँ विद्यार्थी मित्रों तमें जानता जासों के गुजराती साही त्यमा मात्रू महिमाना गान करता अनेक काव्यों तेमाज पाठ लखायेला छे मात्रू पेमने लगती अनेक सुक्तियो पन प्रचलीच छे जेमके माते माँ बिजा बदा वगडाना बाग जे कर जुलावे पाणू ते जगत पर सासन करे एक माता सो शिक्षक नी गरस सारे छे गोड बिना मोडो कंसार माँ बिना सुनो संसार मांगया बगर मापन न पीद छे एवी अनेक सुक्तियो आपने गुद्राती साहितियनी अंदर प्रचलीच छे तो संस्कुरूत बासा मापन जननी जन्म भूमी चे स्वर्गा दपी घरिया शी एलेके जननी अने जन्म भूमी स्वर्ग करता पन चड़ियाती होई छे प्रिवेदिये पन तने ओडखुचू मां कावेनी अंदर मानी मम्तानू वणन करेलू छे तो कवी चेंद्रकांच सेठे पन गोद मातनी क्यां कावेनी अंदर के पैसा थी आपने सुक सम्रुदी भौतिक सुक सगवडों खरीदी सक्किये छे परन्दू माना प्रेमने, माना वास्सल्यने, माना पालवने, मानी हूपने आपने खरीदी शक्ता नती एम अनेक काव्यो ए गुद्राती साहेती अनी अंदर रचाया छे तेवीज रिते अईया लेखक मोहनलाल भाईदास पटेले पन गतिभंग पाठनी अंदर पड़े मात्रु मैमा नूस गान कर्युँछे सव प्रथम आपने लेखक परीचे मेडवीशू त्यार बात आपने पाठनी समझूती मेडवीशू तो पाठना लेखक चे मोहनलाल भाईदास पटेले शाहेती प्रकार लगू कथा लगू कथा एले नानकडी वार्ता लगू एले नानू स्वरुपने कथा एले वार्ता साहेतीय कृती विकल्प आ उप्रांत लेखके प्रत्यालंबन जाकड मा सुरजुगे एमनी लगू कथा ना संग्र छे तो बंधन, डेड एंड, हास्य मर्मर, लांचन तेमनी नवल कथा हो छे गुड मॉर्निंग अमेरिका एमनो प्रवास ग्रण छे, मोपासानी स्रेश्वार्ता हो एमनू अनुवाद नू पुस्तक छे तो सव प्रथम विद्यार्थी मित्रो लगू कथा एटले सु, ए आपनने ख्याल होगो जोईये के गुद्राती साहितियानी अंद नवल कथा, नवलीका, अने लगू कथा, आ त्रोन शब्द वच्चे, सु तफावच्चे, ए आपनने ख्याल होगो जोईये तो सव प्रथम नवल कथानी वाद करिये तो नवल कथानी अंदर नायकाने नायकाना जीवननु समगर जीवननु वणन करवामा आवेलुए चे एमा अनेक पात्रो होई, अनेक प्रशंगोनु वणन करवामा आवे चे जहें के गोर्दर नाम त्रिपाठी नी सरस्वती चंद्र नाम नी नवल कथा के जे गुद्राती साहित्यानी सौथी मोटी नवल कथा भाग एक्थी चा नी अंदरे लखायेली छे के जिमा नायकाने नायकाना समग्र जीवननु वणन करवामा आवेलू छे त्यार बाग टुकी वार्ता के जेने आपने नवलिकाना नाम थीपाण उडखिये छे तेमा नायक औने नायका ना जीवन नो एक महत्वनो प्रसंग केंद्रमा राखी येनू वणन करवमा आवे छे जेन के धुम केतुनी पोस्ट ओपिस नामनी टूकी बारता जेनी अंदर अली डोसो अने निम दिकरी मर्यम ना जीवनने ध्यानमा राखी अने वारता लखाईली छे अने वारता विश्वक अक्षाये प्रस्तिदीपण पामेली छे त्यार बात लगू कथा लगू कथा एटले नानकडी कथा जे मां मानव जीवनी एक शन्डो मैमा छे जे अत्यन लागव थी अन्ते चोट आपी जाए छे गती बंग लगू कथा मां डूंगर अने एनी पतनी राशपूर स्टेशने गाडी पकडवा जैई रया होई छे पन त्या अचानाक ए मारगे डूंगर नी पतनी नी चालवानी गती थमबी गई छे तेने प्रहत्न करेओ पन तेना मां आगर चालवानी शक्ती नोती डूंगर एना पर गुस्से थाई छे केमके तेने थाई छे के पत्नी आम धिमी गतिये चाल से तो गाड़ी चुकी जवासे तेनी पत्नी आम धिमी गतिये चाल सेतो गाड़ी चुकी जैसू तेथी तेनी पत्नी नी गती मंद पड़ी जवानू कारण तेने मार्गमा पोतानी मुरूत बालकी ना पगलानी छाप देखाई छे आ छाप जोई ने तेना हैयामा अमुरूत बालकी नी याद सलवडी उठे छे तो यां डूंगर नी पत्नी जेछे नी चालवानी गती मंद पड़े छे सिथीलता आवे छे कारण के एने रस्तामा चालता चालता डूंगर नी पत्नी नजर ए नीचे नी माटी एलेके धूल उपर पड़े छे अने धूल नी अंदर एने नानक्रा बालक नी पगलानी छाप देखाई छे ए छाप जोई औने डुंगर नी पतनी ने पोता नी मुरूत बाड़की यादावी जाए छे औने ए माता पोता ना बाड़की ना स्मरणों मा नी भुदकार ना यादों मा एक होवाई जाए छे पन लाकडीना टेके उभिला पतीने जोई रखेने गाडी चुकी न जवाए माटे ते स्मुर्तीने खंखेरी तेनी साथे पग उपाड़े छे लेखा के आ लगु कथा मा चालवानी गतीना भंगनी साथे माना विचारोनों गती भंग थतो दर्शाव्यों छे मानू म्रूत भाड़क प्रत्येनू मात्रूत वज वास्तले तेनी गतीने मंद पाड़े छे तो पाटनों सिर्षक छे गती भंग एलेके चालवानी गती मंद पड़वी धिमी पड़वी ए महिया माना विचारोनी गतीनों पन भंग थाए छे के माता ए पोतानी मृत बाड़की ना विचारों मा सरी जाये छे पोतानी मृत बाड़की के जे नानी हती त्यारे चालती अने पगलानी छाप ए माटी मा परती पोतानी साथे ज्यारे चालती हती त्यारे तो ए आजे अन्य बाडक ना पगला नी छाप जोई पोता नी मृत बाडक नो प्रेम माताने याद आवे छे अने बाडकी जे डगू मगू डगला भरती चालती हती बाडकी ये नजरे तरवरी उठे छे अने एना पती एने टकोर करे छे ले एने माना विचारोनी गतीनो पन त्या भंग थाये छे तो राजपुर स्टेसने गाडी पकडवा डुंगर अने एनी वव उबा मार्गे जडब थी जै रहा हता पत्नी नो पाचड पाचड आववानो अनसारो मोड़ो पड़ी जता डुंगरे पाचड जोयो अनसारो मोड़ो पड़ुएले चालवानी गतीमा सिथिलता आवी पत्नी रस्ता उपन नजर फेरावती धिमी पड़ी रहती सु खोड़े छेले शोदी रही छे ना पती एनी पत्नी ने पूछे काई नहीं पत्नी ये जवाब अपे ने जडब थी पग उपाडवा प्रायत्ना करयो थोड़ा डगला चाले आ पछी वड़ी एनो वेग मंद पड़ी गयो वेग एले नी जडब धिमी पड़ी गई एनो पती टकोर करेले फड़ी जडब थी चाले छे कारण के गाड़ी चुकी न जबाए पाछा चालता चालता एने एनी माने पतानी मुरूत बाड़की ना पगला नी छाप देखाये छे एले पाची गती धिमी पड़े छे आँ गांडानी माफख अडवडिया शू काई छे तो यां गांडानी माफख यले एक पागल मानसनी माफख सू लथडिया खाये छे के जें उपमा अलंकार नी लिखाके वाद करीचे गांडानी माफग। जारे उपमे उपमान नियों साथे सर्खामनी करवा मावे त्यारे आपने उपमा अलंकार कईये छे। पतनी थोड़ा डगड़ा आगर चाली खरी पण पछी तो ए ब्यसी पड़ी ब्यसी पड़ू एले आगर चालवानी हिम्मत न थवी। ते आज मनमा सू विचार विचार्यू छे। गाड़ी चुकी जैसो तो नहीं घरना के नहीं गाटना एवी दसा थसे। पतनी कसूज बोली नहीं भावाद्र बनी लागणी वश भाव विभोर बनी एतो नजरनी पीछी ने धूड़ू पर पस्वारी रही हती। जो यू ए बोली। पतना पती ने कहेचे पतनी नजरूपी पीछी द्वारा ए धूड़ू उपर नी छापने बतावे छे। सु मने तो काई देखातू नथी। पतनी आंगली नो छेडो छेक जमीन पासे लई गयी। एक घाटी ली एटले सुन्दर छाप वाडी। पगली नी छाप एले पगलानी महर। पगली एले नानाकडा बाड़कनू पगलू एने पगली। अने छाप एले महर। ए बतावी रही हती। आपनी बबली नीज पगली जाने। तो आप पगलानी छाप बतावी पोताना पयती ने कहे छे के आतो आपनी मुरूत बाड़की नी बबली नीज आप पगली छे। बबली एले नानी बाड़ानों हुलामनों नाम। अईयां लेखाके उत्प्रेक्षा अलंकार उप्रयोजो छे। जयारे उत्प्रेक्षा अलंकार मां उपमे उपमान होईवी कल्पना करवामा आवे। त्यारे तेने उत्प्रेक्षा अलंकार कहे छे। आने एमां मोट्टा भागे जाने शुद्दनों प्रयोग करवामा आ बरोबर एज पगलू आंग्डानी बोर जेवीच छाप के बरोबर एज पगलू आपड़ी बबली जेवीच पगली अने आंग्डानी बोर सुन्दर मजानी छाप गांडी एबा पगला तो घणाय होई ने चाल ले चाल मडू थसे के पागर आबा पोतानी पत्नी ने टकोर करता कैची गांडी गांडा गेला काडिस नहीं आबा पगला तो आपने घणाय रस्तामा जोवा मर से ले चाल हवे ने तो मडू थसे ने मडू थसे तो आपने गाड आख ना पगला नी छाप जोई मुरुत संताने स्वूती दी हाली उठेली डगी गयेली पतीनी प्रती सहानू भुतिनो बोल पतिये काडियों एने खबर छे के एनी पत्नी, के मातानो प्रेम ए बाड़क माटे केटलो निस्वार्च अने अमुल्य होई छे, तो एजे मुरूत बाड़की ना पगला नी छाप जोई अने पतानी बाड़की याद आभी जाई छे, तेथी एनो पती पने पतानी प्रत्नी पते एने सहानू थाई छे, पत्नी बेसीज रही ए बोली, खेतरे जता आने आवता, आगर आगर दोड़ी जती बबली नी पगलियों मारे हई जड़ाई गई छे, ये मारा रदैमा जाने छपाई गई छे, वसी गई छे, एज पगली पगली ना बीबामा पत्नी नी नजर डड़ी हती, के जयरे खेतरे जता आने आवता, मारी आगर दोड़ी ए बबली नी पगलियों आजे जाने मारा हई आमा जड़ाई गई एटले के स्तब्द धाई गी छे त्या, ए रदैमा वसी गई छे एनी छाप, डूंगर एकवार पत्नी ना मुक सामे जोई रही वने पछी पोतानी न तो त्यारे ए मातादो पोताना बाडक ना स्मरणों मा भुतकार नी यादो मा एक खोवाई गय छे, अने हवे एक पीता पन पोतानी मृत बाडकी नी यादो मा एक खोवाई जाय छे, लाकणी ना टेके गगन तरफ मो करीने उबार रही गएला पतीने जोईने पत्नी पाड़ी रहे ओ छे, एने कहिँ लियो हेंडो हवे पग उपाडो जट गाडी चुकी जैसू, तो अवे याँ पत्नी ने पन खबर पड़ी के नो पती पन पोतानी मृत बाडकी ना विचारों मा एक खोवाई गयो छे, एकले तरफ पोताना मनने स्वस्त करी, अने पतीने प पुंगर अने पत्नी बनने जड़क थी, चाले छे के जे थी ए पोते, समयसर स्टेसाने पोची शके अने समयसर गाडी मिलवी शके, तो आम आ पाठनी अंदर लेखके, के नानकडा पगलानी छाप जोई, अने माताने पोतानी मृत्यू पामेली बाडकी अने याद आवी ज जाये छे, चालवानी गती दिमी पड़े छेले पाठनू सिर्षक छे गती भंग, त्या एले गती नो भंग थायो गती दिमी पड़ी, ए नी साथे साथे ये माना विचारोनी गती नो पण बंग थाये छे के मापन पोतानी मृत बाडकी ना ख्यालों मा ए खोवाई जाये छ अज तो प्रणाम मामा